दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। HCS का 2023 वाला जो नोटिफिकेशन है वो आ चुका है। 16 तारीख से आपके फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे। इस पे स्टूडेंट की डिमांड आ रही थी कि एक NCERT के लिए वीडियो बनाई जाए, आपको HCS के लिए कौन कौन सी NCERT पढ़नी है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम सारी चीज़ें क्लियर करेंगे, कौन सी NCERT आपको पढ़नी है और किस सब्जेक्ट की NCERT नहीं पढ़नी। नए वाली NCERT पढ़नी है, पुराने वाली NCERT पढ़नी है, अकॉर्डिंग टू सिलेबस, जो HCS का आपका सिलेबस है। क्योंकि NCERT तो बहुत तरह की हैं और UPSC के स्टूडेंट भी बहुत तरह की NCERT पढ़ते हैं। हमें HCS के सिलेबस के अकॉर्डिंग NCERT पढ़नी है, क्योंकि लेवल आपने देख लिया है, पिछली बार जो एग्ज़ाम हुआ है 2021 वाला, जो दोबारा रिवाइज हुआ था उसमें भी और जो पहले हुआ था उसमें भी NCERT पढ़े बिना काम नहीं चलेगा। ठीक है जी, तो देर ना करते हुए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम हिस्ट्री की। ठीक है जी, हिस्ट्री में आपको NCERT जो पढ़नी है वो ओल्ड NCERT पढ़नी है। ठीक है, 11th 12th की NCERT पढ़नी है, 11वीं और 12वीं की। ठीक है, नए वाली NCERT नहीं पढ़नी। नए वाली NCERT में जो टॉपिक हैं वो या तो मेंस के अकॉर्डिंग है या UPSC वालों में काम आते हैं, वो आपके बिल्कुल काम नहीं आएंगे। ठीक है जी, कुछ टॉपिक सेलेक्टिव हैं उसमें जो वर्ल्ड ज्योग्राफी से हैं और सॉरी वर्ल्ड हिस्ट्री के हैं, उनसे ज़्यादा हमारा काम नहीं पड़ेगा। आपको जो NCERT पढ़नी है पुराने वाली NCERT पढ़नी है, जो ओल्ड NCERT है। ये हैं 11वीं और 12वीं की NCERT। 11वीं क्लास की दो NCERT हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में दिखा दूंगा मैं आपको। एंशिएंट इंडिया है और ये है मेडिवल इंडिया, ये दो तो हैं +1 की। ठीक है, और तीसरी ये है मॉडर्न इंडिया की। ठीक है, ये 12वीं क्लास की NCERT है। आजकल इनकी फ़ोटोकॉपी मिलती है ज़्यादातर अमेज़न वगैरह पे, अगर आपको मिल जाए या मार्केट में मुखर्जी नगर की, तो आप ले सकते हैं वहाँ से। ठीक है, ये हिंदी में मैं आपको दिखा देता हूँ। ये NCERT, प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत। ठीक है जी, ये तीन NCERT पढ़नी है। आर्ट एंड कल्चर की NCERT मैं नहीं बताऊंगा यहाँ पर, जो फाइन आर्ट वगैरह जो बच्चे पढ़ते हैं, क्योंकि वो आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चन ज़्यादातर UPSC में आते हैं। HCS का पिछले पेपर उठा के देख लो, PT में तो कोई क्वेश्चन इतने ज़्यादा नहीं आए। बाकी जो मेंस में काम आएंगे आर्ट एंड कल्चर वाले, वो नितिन सिंघानी की बुक है, वो बुक रेफरेंस बुक से ही काम चलेगी। यहाँ हम सिर्फ NCERT की बात करेंगे। इकोनॉमिक्स के लिए सिर्फ एक ही NCERT बताऊंगा मैं यहाँ पर आपको। 11th class की NCERT है। ठीक है जी, ये है इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट। ठीक है, भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास। ये पढ़ लोगे तो आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है जो इकोनॉमी का, वो क्लियर हो जाएगा। ठीक है, जो माइक्रो मैक्रो वाले इकोनॉमिक्स हैं भाई, उसकी एक तो भाषा बहुत क्लिष्ट है, उसको नहीं पढ़ा जा सकता। दूसरा, इससे अच्छा तो रेफरेंस बुक पढ़ लेंगे, फिर रमेश सिंह की तरफ चलाएंगे, क्योंकि रेफरेंस बुक के बिना तो आपका काम चलेगा ही नहीं। ये NCERT है बेसिक चीज़ें क्लियर करने के लिए, या जो बच्चे शुरुआत कर रहे हैं अभी तैयारी करने की, या जो पहले से तैयारी करते हैं, ठीक है, दोनों के लिए। और उसके बाद है आपकी पॉलिटी। पॉलिटी में भी मैं एक ही NCERT आपको बताऊंगा, 11th class की NCERT है। ठीक है जी, ये है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क, भारत का संविधान सिद्धांत और व्यवहार। इससे आपको पॉलिटी का बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। NCERT इसमें और भी हैं, एक तो जैसे तुलनात्मक राजनीति वाली NCERT है जो 12वीं क्लास वाली है, और एक NCERT है जिसमें प्रजातंत्र, लोकतंत्र, डेमोक्रेसी, लिबरलिज्म, इन सब चीज़ों के बारे में बताया गया। तो ये सब चीज़ें आपकी लक्ष्मीकांत में क्लियर हो जाएंगी, उसके लिए NCERT नहीं पढ़ने की जरूरत। जो तुलनात्मक राजनीति वाली बात है वो आपकी जो IR आजकल आता है वो ज़्यादातर करंट से रिलेटेड आता है, जबकि बेसिक के लिए तो हम बुक ले ही लेते हैं, ठीक है, जो हमारे इंटरनेशनल रिलेशन होते हैं, ठीक है जी। तो यही एक बुक से आपका काम, एक NCERT से आपका काम चल जाएगा जो 11th class की NCERT है। ज्योग्राफी की NCERT सबसे ज़्यादा है भाई, ठीक है, जो ज्योग्राफी की NCERT सबसे ज़्यादा है, 6 to 12 लिखा हुआ है मैंने यहाँ पर, मैं बता देता हूँ कौन सी आपको पढ़नी है बेसिक ज़्यादा। जो पहले से पढ़ रहे हैं NCERT, जिन्होंने पढ़ी हुई है उनको तो छठी सातवीं क्लास की पढ़ने की जरूरत नहीं, 6 और 7 क्लास भी जो NCERT है। जो शुरुआत कर रहे हैं वो पढ़ें वही ज़रूर, ठीक है। इनमें बेसिक से चीज़ें आपको समझाई हुई है, ठीक है। एक तो है the earth our habitat, यह है पृथ्वी हमारा आवास, यह है 6 क्लास की NCERT, छोटी क्लास वाली। Our environment, हमारा पर्यावरण, ये 7वीं क्लास वाली NCERT है। ये ज़्यादातर इससे एनवायरनमेंट के क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, मतलब एनवायरनमेंट से रिलेटेड ज़्यादा इनमें दिया हुआ है। ज्योग्राफी से आपका पर्यावरण वाला चीज़ें भी क्लियर हो जाती हैं, ठीक है जी। उसके बाद है आपकी 8वीं क्लास की NCERT है, जिसमें social science resource and development, संसाधन और विकास, खनन वगैरह ये सब चीज़ें इसमें दी हुई हैं, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, इन चीज़ों के बारे में बताया हुआ है, तो ये तो आपको पढ़नी ही है, ठीक है जी। उसके बाद 2 NCERT है आपकी 9th और 10th class की, इनमें भी ज़्यादातर पर्यावरण के टॉपिक हैं, ठीक है। समकालीन भारत फर्स्ट, कंटेम्प्रेरी इंडिया और समकालीन भारत 2 है जो, ये दोनों की दोनों NCERT है, पढ़नी जरूर है 9th 10th की NCERT, ठीक है जी। उसके बाद है आपकी NCERT है ज्योग्राफी की, जो कंपलसरी कहूँगा मैं, जिसको आप बिल्कुल इग्नोर नहीं कर सकते, छोड़ नहीं सकते। यह है आपकी इंडिया फिजिकल एंड इन्वायरमेंट, ठीक है, भारत का भौतिक पर्यावरण। इसमें आपको सारे के सारे टॉपिक मिल जाएंगे, जैसे कि रिवर वाले टॉपिक हैं सारे, रिवर जितनी अच्छी से इसमें दी रखी है किसी रेफरेंस बुक में भी आपको नहीं मिलेंगे उतनी अच्छी, ठीक है। छोटी छोटी रिवर भी इसमें कवर कर रखी है। उसके बाद जितनी भी रेंज है हमारी, हिमालय रेंज, सतपुड़ा रेंज, विंध्याचल, ये सब। उसके बाद एग्रीकल्चर का है, ठीक है जी। उसके बाद है आपका खनन वगैरह का है, उद्योग वगैरह, सारे सारे टॉपिक आपके इसमें कवर हो जाएंगे। तो ये तो कंपलसरी आपके लिए पढ़नी, ठीक है। 11th class की है ये, देख लेना ध्यान से, इसलिए मैंने आपको ये पिक भी लगा रखी है। ये NCERT है भाई, इसकी भाषा थोड़ी सी क्लिष्ट है हिंदी में, इंग्लिश में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आपको आने वाली। यह है भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, ठीक है। बाकी अगर देखें तो पिछली बार जो क्वेश्चन आया था नदी वाले जो क्वेश्चन थे, विसर्ग वाले जो पहले उसमें आया था 2021 वाले में, जो नदी विसर्ग बनाती है, वो इसी में से था, किसी रेफरेंस बुक में से भी नहीं मिला था, वो यहीं पे उठाया हुआ क्वेश्चन था डायरेक्ट, ठीक है जी। ये भी पढ़ लेना। उसके बाद है ये NCERT नहीं पढ़नी आपको, ये 12वीं क्लास की NCERT है ज्योग्राफी वाली। ये एक तो यूपीएससी वाले पढ़ते हैं, दूसरा पीटी में आपको किसी भी एंगल से काम नहीं आती है। एक है फंडामेंटल ऑफ ह्यूमन ज्योग्राफी, मानव भूगोल के मूल सिद्धांत, ठीक है। दूसरी है इंडिया पीपल एंड इकोनॉमी, भारत लोग और अर्थव्यवस्था, ये 12वीं क्लास की NCERT है। बाकी मेंस के लिए अगर कोई पहले से पढ़ रहा है तो देख लेना कुछ टॉपिक अगर इसमें मेंस के मिलते हैं तो, बाकी पीटी में तो किसी भी एंगल से ये काम नहीं आने वाली। साइंस की NCERT मैंने यहाँ नहीं बताई आपको। साइंस की NCERT इसलिए नहीं बताई, जो बच्चे फॉलो करते हैं, जो 9, 10th और एक जो +2 वाली 12वीं क्लास की जो NCERT है, ठीक है। फिजिक्स, केमिस्ट्री और जिसमें बायो कवर हो जाता है, 11th की तो कोई पढ़ता ही नहीं है भाई। ये इतनी मोटी है, इससे अच्छा बंदा रेफरेंस बुक पढ़ ले वो ठीक है। एक तो ये बात है। दूसरी बात है कि जो साइंस है, ठीक है, साइंस आता है आपका पीटी में और साइंस टेक आता है आपका मेंस में, ठीक है। तो साइंस पीटी के लिए आपको पढ़ना है, तो रेफरेंस बुक से कवर हो जाए तो ज़्यादा बेहतर है। बुक अगर आपको बुक की वीडियो चाहिए तो मैं दोबारा से बना दूंगा भाई, ठीक है, कौन कौन सी बुक पढ़नी है, सेलेक्टिव बुक, ठीक है। तो जो पहले से NCERT पढ़ते हैं वो पढ़ लें, बाकी बुक से काम चल जाएगा। आर्ट एंड कल्चर की भी इसीलिए नहीं बताई आपको NCERT। तो ये सेलेक्टिव NCERT है। फिर भी आपका अगर कोई क्वेश्चन रहता हो किसी भी तरह का इनसे रिलेटेड तो मुझे बता देना, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, मैं उसका रिप्लाई आपका करूँगा। ये NCERT आप अपना दोबारा से देख लो, सारी की सारी NCERT, सिर्फ सेलेक्टिव NCERT आपको बताई है, फालतू की इसमें कोई भी NCERT नहीं है, ठीक है जी। देखने और सुनने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।